हाय, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सभी होंगे। दोस्तों, एक पोस्ट आई थी upsrlm की, हमने पिछली वीडियो में बताया था आपको, लेकिन जान ले उसकी जो अभी डेट आई है वो डेट आ गई है और लिंक इसका ओपन हो चुका है। जैसे कि पोर्टल उसका है sams.co.in की वेबसाइट है, उस वेबसाइट से ऑनलाइन होना है वैकेंट, लेकिन उसमें कुछ पोस्ट जो है वो हायर लेवल की है, मतलब जो अच्छे लोग हैं, जैसे जिसने MBA किया हुआ है या फिर जिन्होंने रूरल मैनेजमेंट से जिन्होंने डिग्री की हुई है, उन सब के लिए पोस्टें हैं। उसमें अकाउंटेंट और कुछ इस लेवल की पोस्टें हैं जिसमें आप आवेदन कर सकते हैं। तो उसमें जान लें जो भी ग्रेजुएट पर्सन है जो 2 साल तक का अनुभव रखते हैं ग्रामीण क्षेत्रों में काम करने का, तो उनके लिए ये अपॉर्चुनिटी है। लेकिन जान लें जिसके पास अभी नहीं है, तो अगर आप एज ए panchayat sahayak 2 साल लगभग काम कर लेते हैं तो आपके पास इस तरह के ढेरों वैकेंट डालने के लिए आपके पास अनुभव हो जाएगा। तो आप टेंशन ना लें, अगर देख लें अगर आपके पास इस तरह से बनता है तो फिर आप डाल सकते हैं। अगर BCom किया हुआ पर्सन है या फिर ग्रेजुएट पर्सन है तो वो कर सकता है, लेकिन जिन्होंने नहीं किया वो हरास ना हो। आगे चल के जैसे ही ये panchayat sahayak की एक्सपीरियंस भी आप 2 साल ले लेते हैं तो आप इस तरह से ब्लॉक लेवल पे कई वैकेंट को ऑनलाइन आवेदन करने के एलिजिबल हो जाते हैं, तो टेंशन ना लें। इस वीडियो में जान लेते हैं क्या है ऑनलाइन का प्रोसेस, किस तरह से हम इसमें ऑनलाइन कर सकते हैं, क्या सेवा आयोजन पोर्टल जरूरी है या नहीं, क्या रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, इन सब चीज़ों को हम समझ लेते हैं सिस्टम के कंप्यूटर के माध्यम से। तो ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो जैसे कि देख सकते हैं ये है PDF और इस PDF में आप देख सकते हैं यहाँ पे वैकेंट दी गई है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं थोड़ी सी हायर लेवल डिग्री, जैसे कि post graduate degree in rural development में है, सोशल वर्क में है। और तो हम नीचे चलते हैं यहाँ पे जहाँ पे मैक्सिमम, क्योंकि ये सब सारी वैकेंट एक एक सिंगल सिंगल हैं, तो हम नीचे चलते हैं जहाँ पे मैक्सिमम वैकेंट है और जिसके लिए हम आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे नीचे जो वैकेंट है Cluster Coordinator की, और जिसकी सैलरी है 12,000 से 25,000 रुपये तक, और ये टोटल 1325 वैकेंट है इसमें। तो किसी भी यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट लेवल की डिग्री इसमें अनिवार्य है आपके लिए। उसके साथ साथ मैक्सिमम ये है कि 2 साल का जो है रिलेवेंट क्षेत्र में, ग्रामीण क्षेत्रों में जो भी चाहे SHG members के कोऑर्डिनेशन में या फिर रूरल डेवलपमेंट के प्रोग्राम में कोई भी आपका 2 साल का अनुभव है तो उसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं इसमें। और नीचे देखिए राज्य स्तर के लिए अधिकतम आयु 55 वर्ष एवं जनपद प्रोफेशनल हो तो 40 वर्ष होगी। और एक महत्वपूर्ण चीज़ है, अभ्यर्थी को अंग्रेजी एवं Hindi भाषा एवं कंप्यूटर MS office का अच्छा ज्ञान अनिवार्य होगा, क्योंकि मोस्ट ऑफ काम जो है सिस्टम पे करने होंगे। तो ये देख लेते हैं पोर्टल पे कैसे काम करना होगा, किस ढंग से। जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं आप, इसकी वेबसाइट जो है मेन वेबसाइट तो ये है, लेकिन आवेदन जहाँ करना है तो यहाँ से हम आवेदन कर सकते हैं। तो आइए सैम्स की वेबसाइट खोल लेते हैं हम। तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट में देख पा रहे हैं आप, यहाँ पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो फिर ये अप्लाई का ऑप्शन आ जाएगा। तो अप्लाई का ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं हम। तो यहाँ पे ऑलरेडी रजिस्टर्ड और यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे हम। अब यहाँ पे एक नोटिफिकेशन मिल रहा है हमको कि यहाँ पे आप देख सकते हैं साफ साफ कि applicant should be enrolled the UP employment portal, मतलब जो संयोजन का पोर्टल है उस पोर्टल से आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। तो यहाँ पे क्लिक करके एक बार हम देख लेते हैं कैसे रजिस्ट्रेशन करते हैं। तो जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हम चले जाएंगे सीधा रोजगार संगम पे, मतलब जो संयोजन का पोर्टल है उस वेबसाइट पे। यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन है, लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं।
अब यहाँ पे जॉब सीकर के ऑप्शन रखोगे, यूजर आईडी पासवर्ड अगर आपके पास है पहले से बनाया तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो आप न्यू यूजर साइन अप पे यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो फिर आपका ऑप्शन मांगेगा। जैसे न्यू यूजर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ आपका नाम, mobile number, email ID, user ID और 8 डिजिट का पासवर्ड मांगेगा। उसके बाद फिर ये कैप्चा कोड डाल के सबमिट करेंगे तो आपका जो है यूजर आईडी बन जाएगा इस पर। और ठीक वही यूजर आईडी को हम क्लिक करेंगे कहाँ पे, अपने सैम्स पोर्टल पे। तो हालांकि मैंने पहले से बना लिया हो तो मैं आपको बनाऊंगा नहीं, आप ट्राई करके इसमें बना सकते हैं। तो यहाँ से हम आ चुके हैं, ये हम बैकएंड पे फिर से क्लिक कर लेते हैं और जैसे कि अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो जैसे कि मैंने पहले से रजिस्ट्रेशन कर लिया हुआ है और मेरा जो मोबाइल नंबर है वो ही मेरी यूज़र आईडी है, तो हम यहाँ पे अपना डाल करके यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन न्यू यूजर के लिए ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे जैसे मैं अपना नाम डाल देता हूँ, तो यहाँ पे जब पहली बार बनाएंगे तो आपका हो जाएगा। मैंने ऑलरेडी पहले से बना हुआ है इसलिए ये बोल रहा है कि ऑलरेडी आपका बन गया है। तो मैं अभी कंटिन्यू कर लेता हूँ। तो देखिए ये जॉब की डैशबोर्ड आ गई है, यहाँ से आप क्लिक करके देख सकते हैं कौन कौन से जॉब के लिए क्या क्या है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो क्लस्टर कोऑर्डिनेटर की जो पोस्ट यहाँ पे नीचे देख पा रहे हैं, इसके लिए ज़्यादा वैकेंट है, तो इसके लिए आवेदन के लिए यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन now पे करना पड़ेगा आपको। तो जैसे ही ऑनलाइन करेंगे तो आपका नाम आधा फिल आएगा, नंबर्स फिल आएगा, बाकी चीज़ों को आपको यहाँ पे फिल करके भरना पड़ेगा। सारी चीज़ को भर के जैसे ही आप ये क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस और लास्ट में सबमिट एप्लीकेशन कर देंगे तो ये आपका जो डॉक्यूमेंट है वो सबमिट हो जाएगा और फिर आपका आवेदन स्वीकृत कर लिया जाएगा।